अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हम लोग बनाएँगे tahri. चलिए बनाना शुरू करते हैं। देख लेते हैं क्या क्या चाहिए हमें। tahri के लिए कुछ सब्जियाँ ले लेंगे। आपको जो सब्ज़ी पसंद है आप वो ले सकते हैं। मैंने गोभी, हरी मटर और आलू, टमाटर और गाजर लिया है, प्याज, हरी मिर्च। अब इनको कट कर लेंगे। ये देखिए सबको मैंने कट कर लिया है ऐसे छोटे छोटे पीस में। चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो कढ़ाई में पहले हम लोग बनाएँगे, बाद में कुकर में रखेंगे। तो कढ़ाई गरम कर लेंगे, उसमें हम ऑयल डाल देंगे। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो हम उसमें आधा चम्मच के करीब जीरा डाल देंगे। फिर ये बारीक कटी हुई प्याज को भी डाल देंगे उसमें। इसको ज़्यादा नहीं भूनेंगे, हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। प्याज हमारा सॉफ्ट हो गया। अब देखिए गोभी को हमने कितने अच्छे से साफ़ कर लिया। गर्म पानी में डाल दो तो अच्छे से साफ़ हो जाता है, क्लीन हो जाता है। तो अब प्याज में हम गोभी को भी डाल के थोड़ा सा भून लेंगे। गोभी भी हल्का सा भून गया तो फिर बाकी की बची सब्जियों को भी हम इसमें डाल देंगे। इनको भी थोड़ा सा भून लेंगे एक दो मिनट के लिए। लीट लगा देंगे। जो हरी मिर्च काटे थे उसको भी डाल देंगे। ऐसे चलाते हुए भून लेंगे, फिर टमाटर को डाल देंगे। अब टमाटर को भी इसमें डाल के हम सॉफ्ट कर लेंगे। ये टमाटर, अब इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ये देखिए टमाटर हमारा पानी थोड़ा सा छोड़ दिया है। लीड लगाने से जल्दी से गल जाता है सब्ज़ी वगैरह। वैसे कुकर में बनाएँगे तो ज़्यादा गलाने की ज़रूरत है नहीं। अब कुछ मसाले डाल देंगे। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा, धनिया पाउडर, सॉरी, ये मीट मसाला है।
इन सबको मिला देंगे। थोड़ी सी पानी डाल देंगे, नहीं तो मसाले नीचे जलने शुरू हो जाएँगे। ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, एक चम्मच डाला है मैंने, ज़्यादा नहीं डाला है। हम थोड़ी देर के लिए सब्ज़ी को ढक के पका लेंगे। ये देखिए सब्ज़ी हमारी कितनी अच्छी बन के तैयार हो गई है। अब कुकर में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। कुकर में सही से भुनना नहीं बनता, इस वजह से मैंने कढ़ाई में किया। आप डायरेक्ट कुकर में भी कर सकते हैं। अब सब्ज़ी को कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे, फिर इसमें चावल डालेंगे हम। चावल को आधे घंटे पहले मैंने भिगो लिया था। अब इसको, उसका पानी निकाल के फिर कुकर में इसको भी हम डाल लेंगे। सबको मिक्स कर लेंगे मिला के। अब इसमें पानी डाल देंगे हम। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा डालेंगे तो गीली हो जाएगी। अब कुकर की लीड लगा देंगे और एक सीटी बस लगाएँगे, ज़्यादा नहीं, एक सीटी लगाएँगे। उसके बाद से हम गैस को बंद कर देंगे और ख़ुद से इसका गैस रिलीज़ होने देंगे। एक सीटी आ गई, फ्लेम को बंद कर देंगे। ये देखिए गैस को हमने खुद से ही निकलने दिया था। अब इसको हल्के हाथ से ऐसे ऊपर नीचे कर लेंगे। अब इसको सर्व कर लेते हैं। मेरे पास हरी धनिया नहीं थी तो मैंने नहीं डाला, अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप डाल सकते हैं। और इसको आप हरी धनिया के चटनी के साथ और अचार के साथ खा सकते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। खाइए और अपनी फैमिली को खिलाइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.